अलवर में आज दलितू के साथ उरय अत्याचारों की घटना थमने का नाम नहीं ले रही है जहां रोजाना कोई न कोई ऐसी घटना सामने आती रहती है जिसमें दलितू को प्रतारित किया जाता है ऐसी ही घटना मंगलवार को जिला स्पताल में सामने आई जहां नर्सिंग कर्मियों के दुआरा एक सफाई करमचारी के साथ छुआ छूँट की गई जिस पर सभी सफाई करमचारीों ने एक जुठो करून का विरूद चताया और इसके साथ ही काम बंद कर दिया गया सफाई कर्मियों ने आरोप लगाया कि जिला स्पताल में सफाई करमचारीों के साथ भेतभाव किया जाता है जहां उन्हें वार्डों में सफाई होने के बाद बैट में तक नहीं दिया जाता है वही मंगलवार को जब एक सफाई करमचारी पानी की कैमपर में से पीने के लिए पानी ने ले दगी तो उसे महाँ से भगा दिया गया और कहा कि पीने के लिए पानी मांग कर लिया करूख सफाई करमचारी अर्जुन ने बताएगी संब्राइब दोगे चाँए आज आमारा इसाथ के दिया है कर दो कि दोभारे बुला कर हमने फिर भी हमारा समझोता के लिए मेटन साब को अवगत कराया, फिर भी आने के बाद उसका दूसरा नर्सिंग स्टाप था, दूसरा वो ये बोल रहा था, नीचे गलत बेवार से हमसे बात कर रहा था, यहाँ पर मेटन ओपिस में भी, जो इसकी आपको हमने बताया था, उसका नाम क्या नाम क्या है, अबे या आगात लगा है कि आज भी लोग उन्हें नीची जाती का समझते हैं, उनके साथ भेतबाओ किया जाता है, वहीं पीड़ता सीमा का कहना है अच्छुआ जात करती है, इसके आत मत लगाओ केंपर के, हमारे स्टाफ से बॉलो पानी भर के वो देंगे क्या नाम आपका? सीमा, सुनीता, कौन से वार्ड जी अखना है? फिरूटिंग वार्ड कि आए दिन उनके साथ ऐसी घटनाएं होती रहती है, उनने कहीं न कहीं नीचा दिखाया जाता है ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब केसरी